प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel DJ sir पर। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये सेशन और सेशन ये model paper जो है वो उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वजह देखिए उसके पीछे है, वजह क्या है कि ये ओरिजिनल पेपर है आप लोग का। देखिए pre board का पेपर 2022-23 का है। देखिए यहाँ से क्या होगा, एक आप लोग को आइडिया मिलेगा कि किस तरीके से आप लोगों को पेपर मिल रहा है या किस तरीके से आपका पेपर होने वाला है। तो कक्षा दस के विद्यार्थी जो कि सामाजिक विज्ञान को लिए हुए हैं वो वीडियो में अंत तक बने रहेंगे और यदि थोड़ा सा भी हेल्पफुल उनके लिए होगा वीडियो तो अपने क्लासमेट पर शेयर जरूर कीजिएगा। चलिए करते हैं हम लोग शुरुआत आज की इस महत्वपूर्ण श्रृंखला की। हम लोग pre board परीक्षा 2022-23 का कक्षा दस का सामाजिक विज्ञान का ये महत्वपूर्ण पर बहुविकल्पीय प्रश्नों की श्रृंखला के साथ। देखिए बहुविकल्पीय प्रश्नों की श्रृंखला में जब बढ़ते हैं तो पहला देखिए प्रश्न क्या है हम लोग का, नेपोलियन का संबंध किस देश से था? नेपोलियन का संबंध किस देश से था? देखिए नेपोलियन बोनापार्ट जो था वो मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो वो फ्रांस देश से संबंधित था। किस देश से संबंधित था? फ्रांस से। ठीक है, तो पहले का ब ऑप्शन जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा। देखिए जब हम लोग आगे बढ़ते हैं यहाँ पर तो देखिए प्रश्न हम लोग का क्या है, जर्मनी के एकीकरण में मुख्य भूमिका किसकी थी? जर्मनी के एकीकरण में मुख्य भूमिका किसकी थी? तो देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर जो होता है मुख्य रूप से जो नाम होता है वो बिस्मार्क का नाम लिया जाता है। किसका नाम लिया जाता है? बिस्मार्क का। ठीक है ना, ये प्रश्न जो है ये भी प्रश्न आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्नों में एक रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ पर हम लोग और देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को। देखिए स्टूडेंट्स सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया? देखिए सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन की बात किया जाएगा तो ये 1920 में किया गया था। लेकिन सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन का मतलब था कि सरकार की आज्ञा का पालन न करना। आज्ञा का जो उल्टा होता है वो अवज्ञा होता है। ठीक है ना, तो जब दांडी दांडी यात्रा किया गया था, नमक कानून को तोड़ दिया था महात्मा गांधी जी ने, जब अपने सहयोगियों के साथ जब गए समुद्र किनारे नमक को बनाया उन्होंने और नमक कानून को जब तोड़ा तो देखिए वहीं पर से क्या हुआ, ये उन्होंने क्या किया, सविनय अवज्ञा आंदोलन का वहीं पर से आगाज कर दिया। ठीक है तो ये एक इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेगा आप लोगों के लिए। चौथे इंपॉर्टेंट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन है? तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण एडिशन देखिए आपका आनंद मठ, यहाँ पर देखिए बंकिम चंद्र चटर्जी जो है वो मुख्य रूप से थे। ठीक है ना, तो वंदे मातरम गीत के रचयिता कौन है? बंकिम चंद्र चटर्जी। किस देश में भयानक आलू का अकाल पड़ा था? किस देश में भयानक आलू का अकाल पड़ा हुआ था? देखिए इंग्लैंड, आयरलैंड, फ्रांस और इटली। तो देखिए यहाँ पर जो देश में भयानक आलू का अकाल पड़ा था वो था आयरलैंड। आयरलैंड देश में क्या हुआ था? भयानक आलू का अकाल पड़ा हुआ था। और ये घटना जो है सन 1945 ठीक है ना। आलू के अकाल के बारे में अगर बताएंगे, देखिए मुख्य रूप से अगर देखा जाए तो 1845 में ये हुआ था, ठीक है ना। और उसमें हुआ क्या था कि इसमें अगर देखा जाए तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण इसमें फंगस यानी फसल जो था आलू का, उसमें एक महत्वपूर्ण फंगस लगा हुआ था जिसका नाम था पी इन्फेस्टेंस, इसका नाम था। और वो आलू की फसल को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया था, ठीक है ना। और ये पूरा का पूरा जो था सात साल तक वो फंगस जो था वो आयरलैंड को डिस्टर्ब करता रहा। मतलब देखा जाए तो 1845 से उन अठारह सौ बावन तक, यानी सात साल का जो ये समय है, वहां पर जबरदस्त कहर रहा आलू का और भयानक अकाल देखने को मिला, ठीक है दोस्तों। तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों का प्रश्न। चलिए बढ़ते हैं आगे। आप लोग कपास उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है काली, जलोढ़, लाल मृदा, लेटेराइट। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या हो जाएगा, काली मृदा जो होगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। कौन सी रबी की फसल है, देखिए दोस्तों तो चना जो होगा आपका प्रश्न जो होगा राइट आंसर हो जाएगा। रबी, खरीफ और जायद, ठीक है ना। तो रबी की फसल देखिए मुख्य रूप से जैसे इस समय देखिए रबी की फसल को बोया जाएगा, चना हो गया आपका, मटर हो गया, और देखा जाए तो गेहूं हो गया, जौ हो गया, तो ये सभी जो है मुख्य रूप से रबी की फसलों में गिने जाते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग डिस्कस। आठवां प्रश्न देखिए, भारत में आजीविका का प्रमुख स्रोत क्या है? कृषि, सेवा, उद्योग, व्यापार। तो देखिए डिस्कस मुख्य रूप से जो कहा जाए तो आजीविका का प्रमुख जो साधन है वो स्रोत है वो कृषि है। क्या है? एग्रीकल्चर। हम लोग जानते हैं कि हम लोग के देश का जो आबादी है वो लगभग जो सत्तर परसेंट जनसंख्या है वो खेतों पर आधारित है, यानी कृषि कार्य में वो अपना जीवन यापन करते हैं। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की बढ़ते हैं, मुंबई हाई का संबंध किससे है? मुंबई हाई का संबंध किससे है? तो ये है देखिए खनिज तेल से, ठीक है ना। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है आप लोग का। दसवें प्रश्न की बढ़ते हैं, भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग 44, यानी राष्ट्रीय राजमार्ग जो नेशनल हाईवे 44 है वही है भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग। देखिए अगर देखा जाए तो ये कहाँ से स्टार्ट होता है, तो भारत का सबसे लंबा जो राजमार्ग है या उत्तर में देखा जाए तो श्रीनगर से, यानी उत्तर में देखा जाए उत्तर दिशा में श्रीनगर से प्रारंभ होकर दक्षिण में कन्याकुमारी, यानी देखा जाए देखिए पूरा मैप अगर देखा जाए ये पूरा है ऐसे ये पूरा बना हुआ भारत का मैप, तो ये देखिए ऊपर उत्तर हो गया और नीचे दक्षिण हो गया, तो यहाँ से पूरा ये यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये पूरा का पूरा जो है कन्याकुमारी पर ये समाप्त होता है। यानी उत्तरी सिरा जो आपका हो गया ये श्रीनगर, और यहाँ दक्षिणी सिरा जो हो गया वो आपका क्या कन्याकुमारी, यहाँ तक पूरा ये जाता है। कौन? राष्ट्रीय राजमार्ग 44। तो ये प्रश्न भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, बेल्जियम किस महाद्वीप में स्थित है? तो देखिए दोस्तों ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, यूरोप महाद्वीप में स्थित है ये आपका। बाद में कुल कितने संघीय राज्य हैं? तो ये आपका हो जाएगा 28, ठीक है, ये प्रश्न भी आपका इंपॉर्टेंट है।
लोकतंत्र में जवाबदेह तथा उत्तरदायी सरकार वह है जो उत्तरदायी होता है नागरिकों के प्रति, समाज के प्रति, संगठन के प्रति, संस्थाओं के प्रति। तो देखिए लोकतंत्र का मतलब होता है जनता का, जनता द्वारा जनता के लिए शासन। अब्राहम लिंकन का बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है ये। तो नागरिकों के प्रति ये आपका राइट हो जाएगा। समकालीन विश्व में शासन प्रणालियों में लोकप्रिय, समकालीन विश्व में शासन प्रणालियों में लोकप्रिय, तो कौन लोकप्रिय है? लोकतंत्र लोकप्रिय, ठीक है ना। समकालीन विश्व में देखा जाए तो देखिए बताइए डिस्टेंस, ये देखिए यहाँ पर हो जाएगा सीधा सीधा आपका, ठीक है ना। जनगणना 2011 के अनुसार कुल साक्षरता दर कितना है? तो देखिए यहाँ पर डिस्टेंस ये बताइए, लोकतंत्र होगा कि राजतंत्र होगा? देखिए लोकतंत्र, जनगणना 2011 के अनुसार कुल साक्षरता दर जो था वो कितना था? तो देखिए डिस्टेंस यहाँ पर देखा जाए पैंसठ दशमलव जो चार पाँच छह था, यह महिलाओं का साक्षरता दर था, ठीक है। और बयासी दशमलव एक चार एक चार जो है वो पुरुषों का है, जबकि अगर एवरेज देखा जाए तो सेवेंटी फोर पॉइंट जीरो फोर होगा, ठीक है। तो जनगणना में देखिए ये टोटल जो है औसत ये सबका है मिलाकर, जबकि स्त्रियों के बारे में कहा जाए तो देखिए ये हो जाएगा आपका, और पुरुष के बारे में ये रेशियो आपका हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे यहाँ पर। और 2011 के देखिए जनगणना का ये रिपोर्ट है, ठीक है ना। और 2011 की जनगणना के बेस पर ही मुख्य रूप से बातें होती हैं। मानव विकास रिपोर्ट, मानव विकास रिपोर्ट जो है वो किसके द्वारा तैयार किया जाता है? देखिए ये तैयार किया जाता है यूएनडीपी के द्वारा। किसके द्वारा तैयार किया जाता है? यूएनडीपी के द्वारा ये तैयार किया जाता है। ये इंपॉर्टेंट रहेगा आप लोगों का। देखिए यूएनडीपी को अगर देखा जाए तो उसे संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के तहत हम लोग देखते हैं ना। मानव विकास रिपोर्ट देखा जाए तो हर साल जो होता है वो संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के अंतर्गत जो होता है यूएनडीपी इस रिपोर्ट को तैयार करता है। निजी क्षेत्र का देखिए, निजी क्षेत्र जो होते हैं वहां पर देखा जाए तो मुख्य उद्देश्य उनका क्या होता है? शिक्षा देना, विकास करना, समाज कल्याण, लाभ कमाना। तो देखिए लाभ कमाना जो होता है मुख्य रूप से इनका परम उद्देश्य होता है। आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत कब हुई? आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत जो थी वो वो कब हुई थी? तो ये हुआ था देखिए उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। कब हुआ था? आर्थिक जो उदारीकरण का जो शुरुआत हुआ था वो हुआ था सन उन्नीस सौ इक्यानवे में। और उन्नीस सौ इक्यानवे में जो ये हुआ था तो 24 जुलाई, ठीक है ना, तो ये आर्थिक उदारीकरण की जो नीति लाई गई थी वो 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को लाई गई थी, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया? तो ये किया गया था सन उन्नीस सौ छियासी में किया गया था, ठीक है। ये प्रश्न भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये देखिए जनेवा जो होगा आपका इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, जिनेवा जो होगा इस प्रश्न का करेक्ट आंसर हो जाएगा। खंड ब की ओर जब देखिए हम लोग बढ़ते हैं यहाँ पर खंड ब में, तो खंड ब में देखिए आप लोगों का ये प्रश्न वर्णनात्मक प्रश्न देखिए पहला क्या है, जर्मनी के एकीकरण पर एक संक्षिप्त लेख लिखिए। अथवा में जो प्रश्न है भारतीय राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन भाग लेने वाले किन्हीं तीन नेताओं के बारे में लिखिए। भारतीय कृषि की चार विशेषताएं लिखिए, ये प्रश्न है आप लोगों का। इसके अथवा में जो है ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत कौन से हैं, सौर ऊर्जा का भविष्य उज्जवल क्यों है, कारण लिखिए। संघवाद की विशेषताएं लिखिए अथवा भारतीय लोकतंत्र की सफलता के लिए किन्हीं चार आवश्यक दशाओं का वर्णन कीजिए। चौथा देखिए प्रश्न क्या है, भारत में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की चार कमियां क्या हैं, इनको लिखना है। अथवा में जो है विश्व व्यापार संगठन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है डिस्टेंस।
ये हो जाएगा प्रश्न। महात्मा गांधी द्वारा चलाए गए प्रमुख आंदोलनों पर एक टिप्पणी लिखना है आप लोगों को। इटली के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले नेताओं के योगदान का वर्णन करना है। सब प्रश्न जो है वो एक से बढ़कर एक है और इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। भारत में मिट्टी के प्रकारों का वर्णन करना है, संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, देखिए स्वर्णिम चतुर्भुज और राष्ट्रीय राजमार्ग, तो इन दोनों में से देखिए संक्षिप्त टिप्पणी वाला काम है ये आप लोगों का। चलिए बढ़ते हैं यहाँ पर हम लोग आगे और देखते हैं डिस्टेंस। देखिए Civics से आपका पूछा गया प्रश्न नागरिक शास्त्र से, भारतीय लोकतंत्र के समक्ष क्या चुनौतियां हैं, किन्हीं तीन का वर्णन कीजिए, अथवा में जो है पंचायती राज व्यवस्था पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है। देखिए पंचायती राज व्यवस्था जो है ये भी बहुत ही पॉपुलर प्रश्नों में एक रहेगा आप लोगों का। आठवें प्रश्न के बढ़ते राष्ट्रीय आय में वृद्धि हेतु कोई तीन उपाय सुझाना है, अथवा जो प्रश्न है उपभोक्ता का शोषण किस प्रकार किया जाता है, उदाहरण देकर समझाना है। नौवां प्रश्न देखिए क्या है आप लोगों का, मानचित्र कार्य है। मानचित्र कार्य के तहत देखा जाए का जो है निम्नलिखित स्थानों को भारत के रेखा मानचित्र में दर्शाइए, उनके नाम भी लिखिए। जलियांवाला बाग नरसंहार से संबंधित स्थान, ठीक है, वह स्थान जहां नमक सत्याग्रह हुआ था, वह स्थान जहां दो हजार उन्नीस बीस में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, वह स्थान जहां पहली सूती मिल स्थापित हुई, वह स्थान जहां पहली जूट मिल स्थापित हुई। का जो प्रश्न देखिए भारत में दिए गए मानचित्र पर निम्नलिखित को दर्शाइए। तो टिहरी बांध परियोजना, सबसे अधिक चाय उत्पादक राज्य जो है, गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादन राज्य, कोयला उत्पादन राज्य, नर्मदा नदी इस चिन्ह के द्वारा दर्शाना है। तो ये चीजें जो है देखिए यहाँ पर जो भूगोल का भी और इतिहास का भी, तो दोनों का प्रश्न यहाँ पर कंबाइंड जो है आप लोगों से पूछा गया और सीधा प्रश्न एकदम आसानी से कर सकते हैं। तो लिसन्स ये रहा आज का महत्वपूर्ण सेशन। आज का ये महत्वपूर्ण सेशन आप लोग कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और यदि आप pre board में बैठने वाले हैं तो इस पेपर को एक बार देख कर जाइएगा, निश्चित तौर पर यह पेपर जो है आप लोगों के लिए हेल्पफुल साबित जरूर होगा। खुद भी लाभ उठाइए इसका और दूसरों को भी लाभान्वित कीजिए इस चैनल से जिसका नाम है DJ Sir. इसे कर दीजिए अपने क्लासमेट पर शेयर, क्योंकि बोर्ड एग्जामिनेशन है आप सभी लोगों के नियर। यदि ज्यादा नंबर पाने की इच्छा तो DJ Sir चैनल से जरूर लीजिएगा शिक्षा। तो इसे अपने क्लासमेट पर शेयर जरूर कीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी लोगों का हृदय गहराई से ममतापूर्वक धन्यवाद।